चल के मैं सड़कों पे बैठा पलकों के।
हेलो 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 दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है कि आप लोग बहुत मस्त होंगे, ज़बरदस्त होंगे, मौज में होंगे। बाकी छोटी मोटी ज़िंदगी में परेशानियां तो सबकी होती हैं, वो तो झेलना ही पड़ता है। अब सबसे बड़ा सवाल ये है जो अक्सर हमसे पूछते हैं लोग, और बहुत सारे लोग सोचते हैं कि यार रज़ा की education क्या है, या बहुत सारे लोग गलतफहमी है कि यार जैसे बहुत सारे यूट्यूबर होते हैं, यूट्यूब चैनल बनाया, कुछ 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 करते रहे और वो एकदम से एक वीडियो वायरल हो गया, उसके बाद वो बंदा यूट्यूबर बन गया। बहुत सारी एजम्पशंस मेरे बारे में ख़यालात चलते हैं और कभी वक्त नहीं मिला आपके सामने आने का और कभी खड़ा होकर आपके सामने अपनी बातों को रखने का। अब जितने भी लोग जानना चाहते हैं मेरे बारे में, उनके लिए आपके सामने आया हूँ ख़ास ये बताने कि मेरी education क्या है। पूरी कहानी बताऊंगा सिंपल, अगर मैं चाहता तो लिख के ही बता सकता था, लेकिन लोग ये चाहते हैं जो मुझसे मोहब्बत करते हैं कि रज़ा भाई सामने आकर अपने मुंह से बताएं तो ज़्यादा अच्छा लगेगा। बहुत लोगों ने मेल किए, कमेंट किए, अक्सर करते रहते हैं, लेकिन मेरे पास वक्त नहीं होता है कि सारी आपके सामने आके कहानियाँ बताऊँ। लेकिन चलिए शुरुआत करते हैं। और ये इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि आ, मैं चाहता हूँ कि हमारे देश के लोग, हमारी कौम के लोग आगे बढ़ें और अगर ज़िंदगी में वो पढ़ाई लिखाई नहीं कर रहे हैं तो इसका मतलब ये नहीं है कि वो फेल हो जाएंगे। सबसे पहले बच्चों से कहना चाहूँगा, अपने माता पिता को ये वीडियो ज़रूर शेयर कीजिएगा और अपने माँ बाप को ये वीडियो ज़रूर दिखाइएगा। शायद आपकी थोड़ी बहुत मुसीबत हल हो जाए, शायद आपके अकड़ू पिता या अकड़ू चाचा या अकड़ू खाला या अकड़ू अम्मा आपकी नरम पड़ जाए कि हाँ यार इस बच्चे की बात में दम होता है। ऐसा है कि अक्सर जब अपने माँ बाप को समझाते हैं ना तो दो चपट मार के चल चल ज़्यादा पता है हमने देखी है सारी दुनिया, चुपचाप पढ़ाई कर ले और कुछ करने की ज़रूरत ना है, ये वाला कोर्स करेगा तू। तो आपके लिए ये ज़रूरी है कि आप फिर ये वीडियो आखिर तक देखें। देखिए दोस्तों, मैं बहुत लिमिटेड बात बताऊंगा। इसमें जो टॉपिक लिखा हुआ है थंबनेल पर कि मैं इसमें education के बारे में बताने वाला हूँ। ऐसे ही अलग अलग अपने अपनी ज़िंदगी के बारे में, जो क्योंकि मेरी ज़िंदगी बहुत ज़्यादा जो है उतार चढ़ाव से गुजरी है और आपके ही बीच का इंसान हूँ। सबसे पहले शुरुआत यहाँ से करूँगा कि मेरी जो फैमिली है, हम करोड़पति फैमिली नहीं, एक अमीर फैमिली से नहीं भाई, मैं बहुत छोटी सी फैमिली, मिडिल क्लास से भी थोड़ा सा नीचे, हाँ गरीब नहीं कहेंगे लेकिन गरीब से थोड़ा ऊपर और मिडिल क्लास से भी थोड़ा नीचे, कि मेरे माँ बाप को मुझे कुछ चीज़ देने के लिए अपने अपने चीज़ों से कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ता था मेरे मम्मा बाबा को। और ये ऐसा नहीं है, यहाँ पर क्लियर कर दूँ कि मैं अब थोड़ा सा फेमस हो गया हूँ और आप लोगों की मोहब्बत मिल गई है तो मैं अब जाके माँ को मम्मा बोल रहा हूँ और बाबा को डैड को बाबा बोल रहा हूँ या डैड बोल रहा हूँ या अब्बा को नहीं। मैं बचपन से ही अपनी अम्मा को, अपनी माँ को मामा बोलता हूँ और डैड को यानी अब्बू को अब्बू नहीं बाबा बोलता हूँ। तो ये क्लियर करना ज़रूरी है। कभी किसी को लगे रज़ा भाई मुझे इतराना आ गया है। नहीं, ऐसा कुछ नहीं है, इतराने वाली कोई चीज़ है नहीं, अल्लाह ने बनाया है और आपने हमेशा दुआ करी है, इस वजह से मैं यहाँ तक पहुँचा हूँ। आप लोगों को हमेशा मैं अपने आप से जोड़ के रखता हूँ। किसी लौड़े ने भुज्जम को ये लग रहा है कि रज़ा किसी को जवाब नहीं दे रहा है, रज़ा किसी से बात नहीं कर रहा है, तो इसका मतलब यह है कि भाई में बहुत एटीट्यूड आ गया है, आसमान में उड़ रहा नहीं। भाई साहब देखो, मैं पापा का मगरमच्छ हो सकता हूँ, पापा की परी नहीं कि मेरे पर लग गए और मैं उड़ना शुरू कर चुका हूँ, ऐसा मेरे अंदर नहीं है, ना कभी होगा। अब आते हैं education पे। तो भाई साहब पढ़ाई लिखाई में देखो यार, मैं बहुत ही बुरा था, बहुत ही बुरा। एक होता है ना बुरा, एक होता है बहुत बुरा, एक होता है बहुत ही बुरा। मैं और देखो मैं इस लेवल का बुरा था कि क्लास में बैठता सबसे आगे था और फेल सबसे एंड में मतलब होता था। फेल जो है, अगर कभी फेल मतलब फेलुअर बोले तो बोले फेल नहीं हुआ, मतलब फेलुअर जैसे लिस्ट में रहता था मैं। देखो एट्थ क्लास तक तो मैं प्राइवेट पढ़ा था, तो प्राइवेट में बहुत कम होता है कि बच्चों को फेल करते हैं, खासकर उसकी जिसकी सही समय पर फीस, हाँ सही समय पर फीस माता पिता मेरे भर दिया करते थे। और दस तारीख की फ़ीस हुआ करती थी, डेट की दस तारीख को फ़ीस जमा होनी है। मेरे अब्बू जो हैं, यानी मेरे बाबा, मेरे वालिद, सगे मेरे पिताजी और या सगी मेरी अम्मा, कभी भी जाके जो है एक तारीख तक फ़ीस जमा कर देते थे, चाहे जैसे मर्जी हो। तो भाई कभी अच्छा आठवीं क्लास में ये हुआ, देखो मुझे जहाँ तक होश है, सातवीं क्लास, छठी सातवीं क्लास से याद है भाई, मैं छठी क्लास से ही बड़ा बेकार था, बहुत ही बुरा। देखो बैठता मैं, अच्छा ये, ये बहुत बुरा नहीं कि नाक बाहर निकल रही है और मैं वो, नहीं नहीं ऐसा नहीं, शूज़ से लेकर टाई और टाई से लेकर कॉलर, वाइट शर्ट हुआ करती थी और कत्थई रंग की पैंट ड्रेस और कत्थई रंग की ही टाई हुआ करती थी। तो भाई साहब पूरी क्लास में टिप टॉप तुम्हारा भाई रहता था, पढ़ने में लेकिन जीरो। भाई साहब कॉलर बिल्कुल सफ़ेद, शर्ट बिल्कुल आयरन करी हुई, ज़बरदस्त एकदम। और छठी सातवीं क्लास से मैं, मुझे खुद याद है कि मैं खुद आयरन, ज़रा सी अगर सिल्वर पड़ जाती तो मैं खुद प्रेस करता था। तो यानी आप समझ लीजिए टिप टॉप। और सुबह सात बजे का स्कूल होता था, मैं पौने सात बजे स्कूल पहुंचता था। और मेरे जो अम्मा हैं, हमारी जी मम्मा हैं, वो बहुत परेशान हुआ करती थी, ये इतना मनहूस सुबह सुबह को चला, साढ़े सात तक, सात बजे प्रेयर होती है, साढ़े सात भी जा सकते हो तुम, सवा सात भी जा सकते हो। लेकिन मैं इस पूरे स्कूल के करियर में कभी अपना लेट नहीं हुआ। तो बेसिकली मैं अपनी आदतें भी बता रहा हूँ आपको। हद ये हो गई कि सर्दियाँ जब आती थी तो स्कूल आठ बजे होता था, लेकिन मैं साढ़े सात बजे स्कूल पहुँचता था। एक दिन मेरी माता जी ने मेरा पीछा किया चुपके से, मैं आगे निकल गया और अम्मी ने बुरखा उरखा पहना और वो चुपके चुपके मेरे पीछे पीछे पीछे, और मैं क्या हूँ, मैं स्कूल के बाहर खड़ा हूँ, स्कूल में लगा है ताला।
जिस गली में स्कूल है उसी गली के बिल्कुल एंट्री में, जब गली से आप एंटर, गली में एंटर करोगे तो वहाँ पर हमारे प्रिंसिपल का घर था, चाबी उनके पास हुआ करती थी। तुम्हारा भाई गया वहाँ, चाबी लेके आया, स्कूल खोला और पीछे से मैंने देखा यार आ, मामा यहाँ खड़ी हैं। इससे पहले कि मामा बीच सड़क पर मारती, मैं ग्रुप से अंदर स्कूल में घुसा और गायब हो गया, क्योंकि स्कूल बहुत बड़ा था और मामा को पता नहीं कि कौन सी क्लास है। मेरा थर्ड फ्लोर पे सबसे पीछे वाला रूम था, क्लास थी। बहरहाल तो ऐसे था मेरा, मतलब मैं टाइम का बड़ा, कहने का मतलब ये भाई साहब तुम्हारा भाई टाइम का बड़ा पंक्चुअल है, चाहे पढ़ाई में ज़ीरो, लेकिन ये आदत अच्छी थी कि अच्छा पहनता था, अच्छे से बन के रहता था और पढ़ाई लिखाई हर जगह मेरी बुराई। भाई प्रेयर में जलील हुआ हूँ मैं, प्रेयर में क्लास हो रही है और पहले हम क्लास में आके बैठ जाते हैं, तो इसके बाद घंटी बजती है प्रेयर की, ऐसे हुआ पहले हुआ करता था, अब मुझे नहीं पता। तो सारे बच्चे ग्राउंड में इकट्ठा हो रहे हैं और कभी-कभी प्रिंसिपल सर जो है वो दिया करते थे लेक्चर, ठीक है, मोटिवेट करते थे लोगों को, बच्चों को। तो प्रेयर में क्या होता है, प्रेयर में अच्छा मैं, मेरी आवाज़ थोड़ी स्कूल में तेज़ थी टीचर वीचरों के सामने, मैं चीखता चिल्लाता था <laughs> चीखता चिल्लाता बहुत ज़्यादा था। और तो इस वजह से क्या सर ने क्या करा, जो होते हैं ना क्लास में जो पूरे पूरे स्कूल को प्रेयर करवाते हैं, तो वैसे ही जो है मैं उन पांच लोगों में शामिल था जो प्रेयर करवाते थे बच्चों को। नालायक बच्चा, आप ये सोचो पूरी पूरा स्कूल का सबसे नालायक बच्चा मैं, और मैं बहुत बढ़िया ड्रेसिंग मेरी, और नहा धो के एकदम चमेली का तेल लगा के सारे बाल इस तरफ और ज़बरदस्त चश्मा मेरे तब भी लगा हुआ था। और मैं जो हूँ आगे, ये नहीं कि मैं पढ़ाऊँ, पढ़ा मतलब पढ़ाकू हूँ तो चश्मा लगाना ही नहीं है, पता नहीं क्यों लगा था, लेकिन लगा था, बचपन से आगे कमज़ोर थी मेरी। और सबसे आगे पूरा स्कूल हमारी तरफ और हम पांच बच्चे खड़े हुए हैं और प्रेयर हो रही है, तुम ही हो माता पिता तुम ही हो तो। अच्छा हुआ ये कि जब मैं लाइन में लग के प्रेयर कर रहा था तो हाइट वाइज लगती थी, हाइट वाइज, ठीक है, सबसे छोटा बच्चा आगे, उससे बड़ा, उससे बड़ा, उससे बड़ा। अब जाके मेरी ढाई फुट हाइट है, अब जाके चौबीस पच्चीस साल की उम्र में, तो सोचो तब मैं, मैं तो इतना ही सा पिद्दी सा था, तो इस वजह से मुझे सबसे आगे लाया करते थे। और तब मैं क्या करता था, मेरे आगे एक और बच्चा था, ऐसे नहीं कि सबसे छोटा था, एक दो तीन बच्चे और थे। तो प्रेयर होते थे, कभी कोनी मार रहे हैं, कभी घुटना मोड़ रहा हूँ, ये शरारतें होती थी। किसी भी दिन प्रिंसिपल ने देख लिया था, मेरे बाल पकड़ घसीट के मेरे को आगे कर दिया, चल अब तू प्रेयर करवाएगा। और जब प्रेयर करवाई तो उनको लगा यार ये इसकी आवाज़ तो तेज़ है, क्योंकि मैं डरता किसी से नहीं था। तुम्ही हो माता पिता तुम्ही हो, तुम्ही हो बंधु सखा तुम्ही हो।
फिर बच्चे रिपीट कर रहे हैं, पूरा स्कूल रिपीट कर रहा है, और उन पाँचों में सबसे आवाज़ मेरी तेज। कह रहे बहुत बढ़िया भाई, ये लड़का तो बड़ा, स्पीकर बंद करो तो स्पीकर की जरूरत नहीं है, माइक वाइक बंद, बजाओ यार, बिजली बजाओ। भाई साहब कभी भी अनाउंसमेंट हुआ करती थी, मेरे बाल पकड़ के क्लास से बाहर निकाला गया, बढ़िया ये पूरे स्कूल में गा के आ, सब क्लास में बोल के आ। तो मतलब पढ़ाई लिखाई में बिल्कुल बुरा था, बहुत ही बुरा था, लेकिन बाकी सारे काम के लिए मुझे इस्तेमाल किया जाता था। तो हमारे जो प्रिंसिपल सर थे वो हमेशा स्कूल लेवल पर बहुत ही, मतलब समझिए नेशनल लेवल पर मेरे को जलील किया करते थे अक्सर। और इससे बड़ा क्या ज़िल्लत होगा कि पूरा स्कूल खड़ा हुआ है यार, लड़कियां भी हैं लड़के भी हैं सब है यार, और आठवीं क्लास तक तो इतनी गला गई थी, हाँ यार गर्लफ्रेंड नाम की कोई चीज़ होती है। तो अब भैया हुआ है कि क्लास से मुझे खड़ा करते थे बाहर निकल के, ये देखो इधर आओ, अरे राजा कहाँ, अच्छा मेरे प्रिंसिपल साहब बेचारे मेरा नाम नहीं लेवाते थे, रजा की जगह वो राजा, अरे राजा कहाँ है, राजा, राजा, अरे सेक्शन ए वाला राजा कहाँ है, हाँ इधर आओ इधर आओ, तेरी हाइट इतनी कम है और सबसे पीछे सबसे पीछे खड़ा होता है, इधर आ, यहाँ खड़ा। देखो अब जस्ट इमेजिन पूरा स्कूल तुम्हें देख रहा है, जस्ट इमेजिन पूरा स्कूल तुम्हें देख रहा है, प्रिंसिपल सर अब अब जो प्रिंसिपल बोल रहा है वो समझो, बच्चों इसको पहचानते हो? बच्चों बोला हाँ सर। क्या नाम है इसका? राजा सर। कौन सी क्लास में? सातवीं में सर। सेक्शन कौन सा है? ए सर। नीचे से ऊपर तक देखो, हाँ जी सर। बूट पॉलिश हुए हुए, कपड़े बिल्कुल, ड्रेस देखो, टाई देखो, शर्ट देखो, बाल देखो, नेल्स दिखा बे, हाँ जी सर देखो बिल्कुल याद है ना जब चेकिंग हुआ करती थी, ड्रेस चेक हो रहे हैं, मोनोग्राम चेक हो रहा है, मोनोग्राम किसका लगा है, नाखून किसके छोटे हैं, दिखाओ, देखो कितना टिप टॉप बच्चा है, कितना टिप टॉप। स्कूल का सबसे नालायक बच्चा जब टिप टॉप होके आ सकता है तो आप क्यों नहीं आ सकते?
ये भगवान क्या जुल्म है।
अब मेरे को समझ में नहीं आ रहा, ये आदमी मेरे को जलील कर रहा है, बच्चों को जलील कर, बच्चे सोच रहे हैं कि मेरे को जलील कर रहे हैं, मैं घमंड में है चल बे तुम तुम सबको जलील कर रहे हैं। लेकिन ये मैं जब बड़ा हुआ स्कूल से निकला तब पता लगा कि साले ने, खैर छोड़ो, मतलब मैं मेरे क्या है क्या है यार। तो ये एक ये था स्कूल लाइफ ऐसी थी, मैंने आपके सामने पूरा बता दिया कि देखो स्कूल लाइफ में मेरा मेरी ऐसी इमेज थी कि हाँ पढ़ने लिखने में भले ही जीरो हो, लेकिन ये मतलब टिप टॉप रहने में पूरे डिसिप्लिन, अच्छा डिसिप्लिन भी भाई साहब ऐसी बात नहीं, टाइम से आना टाइम से जाना वो डिसिप्लिन में ही काउंट होता है। और हाँ एक चीज़ और हुआ करती थी, उस नालायक होने के लिए भी बड़ी चीज़ें थी, बहुत सारे वजूहात थे, जैसे कि यह मेरा पढ़ाई में मन नहीं लगता था, और आठ पीरियड हुआ करते थे, आठ पीरियड है फर्स्ट से टू मतलब फर्स्ट से एट, तो मुझे आज भी याद है कि किसी भी सब्जेक्ट में मेरा मन नहीं लगता था, सिर्फ मेरा मन जो लगता था वो लगता था सिर्फ और सिर्फ संस्कृत में शौक लगा, संस्कृत में पठती पठता पठंती पठती पठता पठत पठामी पठावा पठामा, राम रामा रामा रामम रामा रामा, ये पढ़ा है। जो भी प्राइवेट स्कूल में पढ़ा है, जो मतलब मेरी उम्र में, आपकी उम्र में, मतलब हमारे जो 24-25 साल की उम्र में इस वक्त है, और वो अगर प्राइवेट स्कूल में पढ़ा होगा और ख़ासकर किसी हिंदू स्कूल में, तो उनको अच्छे से मालूम होगा कि ये चीज़। और मेरा जो, मेरी जो क्लास टीचर थी ना, रेखा मैम, अरे यार ज़बरदस्त मैम थी वो, मतलब मारती बहुत थी, लेकिन बाद में कहती थी बेटा तेज़ तो नहीं लगा। भाई साहब पूरे स्कूल में सबसे ज़्यादा पिटने वाला इंसान मैं था। आज मैं इस बात को बताने में बिल्कुल हिचकिचाऊंगा नहीं, क्योंकि उन पिटाइयों की वजह से ही कहीं ना कहीं ये था मुझे, मैं मजबूत हुआ, मजबूत हुआ। मतलब प्रिंसिपल सर थे हमारे, उनकी, उनका एक बेटा विक्की सर, विकास नाम था लेकिन विक्की कहते थे, एक लौता बेटा था, अलग लेवल का बंदा था वो, मतलब पूरा भौकाल था उसका स्कूल में। और हमारी आठवीं क्लास की लड़की जो थी, नाम नहीं बताऊंगा क्योंकि फ्रेंड है मेरी, उसके साथ उसका, हाँ
अरे देवा, ये गड़बड़ है बाबा।
भाई साहब खूब चल रहा है, मौज मस्ती चल रही है। और सारे, सारा ना, सारा जो भी क्राइम स्कूल के अंदर आया है सब मेरे को पता है। क्वेश्चन पेपर कहाँ रखे हैं, कब प्रिंट हो रहे हैं, कहाँ से प्रिंट हो रहे हैं। और कहीं ना कहीं ना मुझसे ना गधों जैसे काम भी लिया करते थे प्रिंसिपल साहब कि ये देखो स्कूल के पास भी रहता है, भरोसेमंद भी है, लड़का शैतान है, शैतान का मतलब चालाक है, पढ़ाई में नहीं लगाता दिमाग, बाकी सब जगह लगाता है, इसको जो कहेंगे ये बिल्कुल time to time end to end करके देगा काम। तो स्कूल के लिए कोई सामान लेके आना, कोई फंक्शन, अच्छा मेरी ड्राइंग, जी हाँ यहाँ पर मैं आपको बता देना चाहता हूँ, ऐसा बात नहीं है कि मतलब मैं हर जगह ही लुल था, पढ़ाई में मन नहीं लगता था, बाकी सब चीज़ में मन लगता था। बंटन के जाना, ड्राइंग करना। तो याद होगा कि हमारे वक्त में क्लास के अंदर साइंस का कोई डायग्राम बनाने को कहा जाता था, साइंस के बैनर, और वो दो रुपए का चार्ट आता था, चार्ट पे कलरफुल डायग्राम बना के कोई लेके जाना था। तुम्हारा भाई सबसे आगे उसमें, सारी लड़कियां क्लास की इंप्रेस, पूरे पूरा स्कूल को मालूम था भाई जो एट सेक्शन ए में रज़ा है भाई साहब उसकी ड्राइंग का कोई तोड़ नहीं है। तुम्हारा भाई ड्राइंग सबसे तगड़ी करता था। क्लास में बैठे बैठे ही जो है ना ड्राइंग, और मैं वो ड्राइंग अश्लील वाली भी ड्राइंग कर लेता था कभी कभी।
अभी मजा आएगा ना भिड़ो।
तो एक आध बार पकड़ा गया, पकड़ा भी ऐसे गया कि अश्लील ड्राइंग करी किसी लड़की ने, मेरी क्लास की पूजा लड़की थी, उसने रेखा मैम को बताया, रेखा मैम ने मुझे बाल पकड़ के बिल्कुल ग्राउंड में घसीट के ले गई। अब प्रिंसिपल ने अपने देखा खिड़की से कि भाई क्या हो गया, तो मैडम मैडम के पास आया, क्या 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 हुआ, क्या हुआ, क्या क्या हुआ, क्या हुआ, क्या कर, क्या कर दिया, क्या कर दिया, क्या कर दिया इसने। सर ये तो ड्राइंग बना रहा था, ड्राइंग में क्या गलती है भाई, ड्राइंग में क्या गलती है, तुम तो आठवां पीरियड तो ड्राइंग का ही होता है। नहीं सर इसने ये ड्राइंग करी है। अब भाई साहब मैं बता नहीं सकता कि ये ड्राइंग क्या थी। तो सर भी शर्मा गए, अरे यार। फिर लेकिन विक्की सर मेरे बड़े इंप्रेस हुए, उन्होंने बाद में पूछा तेरे तेरी ड्राइंग बड़ी अच्छी है साले, तू बहुत।
तो खैर तो ये मेरी स्कूल लाइफ ऐसे चल रही थी, बहुत मस्त लाइफ चल रही थी। और ड्राइंग मेरी अच्छी थी तो साइंस की ड्राइंग चाहे वो एक कॉपी हुआ करती थी, एक तरफ लाइन हुआ करती थी और एक तरफ प्लेन पेज हुआ करता था। <laughs> याद होगा आपको, आप भी अगर स्कूल में पढ़े तो आपको मालूम होगा, हैं। तो उसमें ना एक साइड ड्राइंग को, मतलब इधर अगर आपने कोई आंसर लिखा है तो उससे रिलेटेड आपको ड्राइंग यहाँ बनानी होती थी कॉपी बुक में से देख के, तो उसमें भी तुम्हारा भाई टॉप। तो क्लास की चार पांच लड़कियां, हाँ प्लीज़ रज़ा प्लीज़ मेरा बना दोगी ड्राइंग यार, मैं बना रहा हूँ, लड़कों को छोड़ के लड़कियों को लगा, हाँ, मैं, मैं, मैं बना, मैं बनाऊंगा। अच्छा ऐसा नहीं, इतने भी हम हरामी नहीं थे कि मतलब उस टाइम तो मेरे को ये भी नहीं पता था कि गंगाधर ही शक्तिमान है। अल्लाह की कसम मेरे को लगता था गंगाधर अलग है और शक्तिमान अलग है, बहन की आंख मेरे को मालूम ही नहीं। अब जाकर पता चला जब मेरी दाढ़ी मूछें आ गई, कॉलेज में चला गया, मेरे को मैंने कहा ओ फक, मतलब ये गंगाधर ही शक्तिमान है। और आज के बच्चों को देखता हूँ भाई साहब, पांचवी छठी क्लास के बच्चे भाई साहब ढिंका चिका खेल रहे हैं, घपाघप खेल रहे हैं, अलग ही लेवल है भाई, अलग ही स्तर है भाई साहब। सत्रह साल की लड़की प्रेग्नेंट हो रही है स्कूल में, भाई साहब कॉन्डम मिल रहे हैं भाई, फक। ऐसा तो अल्हम्दुलिल्लाह हमारे स्कूल में ऐसा था नहीं, और अगर होता भी था तो भाई मेरे को बिल्कुल नहीं पता था इस बारे में, मतलब इस बारे में मेरे को बिल्कुल, इस लाइन में मैं कभी गया ही नहीं आगे। तो बस अपन को कोई लड़की प्यार से बात कर ले, हम अब, अब देखो हम अपन लोग जो है ना वो डिमांडिंग नहीं थे, मैं मेरा पूरा कोई डिमांडिंग नहीं, लड़की हमसे प्यार से बात कर ले बहुत बड़ी बात है, हम अपने चौड़ा तेरी ऐसी पढ़ते लिखते नहीं है फिर भी देख मॉनिटर से ज़्यादा इज्जत है। क्लास का मॉनिटर था वरुण, और वरुण था अपना बहुत बेस्ट यार, क्योंकि मतलब हम साथ, मतलब वरुण लंच लेके नहीं आता था, मैं लंच लेके जाता था, और मैं और वरुण साथ में लंच करते थे। कभी वरुण लेके आता था, कभी मैं लेके आता था, कभी वो। तो बेसिकली लंच वाली दोस्ती थी। उसको मेरी माँ का हाथ का खाना बहुत पसंद था और मेरे को वो थोड़ा बचा लेता था, क्योंकि होता यह था कि सर जब भी जाते थे, मेरे सर्वेश सर थे जो विज्ञान पढ़ाते थे, जब वो जाते थे क्लास से बाहर तो वो कह के जाते थे क्लास, वरुण जो भी मतलब शोर मचाए, इधर उधर मटर गश्ती करे, बोर्ड पे नाम लिखवा देना, खुद लिख देना ब्लैक बोर्ड पर नाम। आपके साथ भी आपने क्लास में भी देखा होगा ये। तो वरुण से दोस्ती इसलिए थी अपन की कि भाई ब्लैक बोर्ड पे नाम नहीं होना चाहिए, और सिर्फ इस वजह से नहीं, इस वजह से, और भाई की पावर देख रहे हो, भाई की पावर ये भी थी कि वरुण को सिर्फ आंख से इशारा करता था और जिस बंदे का मैं चाहता था उसका नाम ब्लैक बोर्ड पे होता था। तो तुम्हारे भाई का भौकाल पॉलिटिक्स वहाँ भी चल रही थी, बहुत तगड़ी वाली पॉलिटिक्स। अब पसंद नहीं है, लेकिन पहले तुम्हारा भाई बहुत अच्छे से कर रहा था। और <laughs> वहाँ भी देखो, वहाँ तुम्हारा भाई हिंदू मुसलमान नहीं, वहाँ सारे हिंदू भाई मेरे दोस्त, मेरी जूली से लेकर प्रियंका, पूजा, सब हम भाई बहन दोस्त यार सब बिल्कुल फैमिली की तरह पढ़ रहे हैं। ऐसा, और उनके सामने मैं बेइज्जती फील नहीं करता था। लड़कियों के सामने पिट रहा हूँ, सर ने मारा थप्पड़ पट, अल्लाह, सब गाल भाग रहे, हे भगवान इतनी जोर के मार दिया। और या फिर वो डंडा हुआ करता था जिसका नाम बाबा रखा था, बाबा लेके आओ, बाबा इतना मोटा, सर मार रहे हैं पट, ओए, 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 सबके लग रही है पट पट पट, सब भाई साहब, अरे ओए, ओए, और टांगों के बीच दबा के ओए उछल रहे हैं बच्चे। और सबसे एंड में तुम्हारा भाई खड़ा हो, काम पूरा है, एटीट्यूड दे रहे हो भाई का, क्यों नहीं है, टाइम नहीं मिला, पापा के मेहमान आए थे घर पे, पापा भाई दो महीने से दुबई में है, लेकिन घर पे मेहमान आए हुए हैं। अच्छा, हाथ ऊपर, पट, एक्सप्रेशन बिल्कुल फ्लैट, कोई घंटा फर्क नहीं पड़ा, यहाँ नील पड़ गया लेकिन मुंह पे कोई पट पट पट। वो बंदे का बंदा भी ईगो पे ले गया, टीचर भी ईगो पे, कि साले दो दो लट खाने के बाद अभी तक कूद रहे हैं बच्चे, और ये बंदा खाने के बाद अकड़ रहा है, बिल्कुल कुछ फर्क ही नहीं पड़ रहा। जहां मेरे को दो पढ़ने थे वहां आठ पढ़ रहे हैं, पट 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 पट। भले ही बाद में बाथरूम के बहाने जाके अंदर टॉयलेट में सब कर लिया मैंने, लेकिन भाई की इज्जत पट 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 खाया। तो मतलब एक ऐसी लाइफ चल रही थी मस्त। और ये सब इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि ये कभी मैंने किसी को बताया नहीं है, और मेरे को लगता है कि जो स्टैंड अप कॉमेडियन होते हैं वो आके एक फ़र्जी कहानी बताते हैं, लेकिन मेरे पास जो बताने के लिए वो काफ़ी असली है, क्योंकि ये सब हुआ है। और आप मेरी बात सुन रहे होंगे तो आपको पता होगा, क्योंकि कहीं ना कहीं कहीं ना कहीं आपने भी स्कूल में ऐसी लाइफ देखी होगी, या मैंने कुछ जो झेला है आपने भी ऐसा कुछ एक आध पॉइंट झेला होगा। लेकिन अपन लोग, भाई मैं तो हूँ बहुत टॉप लेवल का उस टाइम, मतलब बड़ा कहते हैं ना शरारती और शैतान टाइप का, तो मैं वो था। और कभी भी उस दस साल के पीरियड में, जो कि नर्सरी से लेकर अगर मैं एट्थ तक की बात करूँ तो सातवीं क्लास से दिमाग में है मेरे को, सातवीं क्लास से अब छठी सातवीं क्लास से आठवीं तक जब तक मैं उस स्कूल में था, कभी भी किसी भी सब्जेक्ट का मेरा काम पूरा नहीं होता था। प्लस पॉइंट ये क्या बोला मैंने, आ, मैं वेल डिसिप्लिन था बंदा, और आ, मेरी ड्राइंग काफ़ी अच्छी थी, तो मेरे जो मार्क्स होते थे ना ड्राइंग की वजह से अच्छा आ जाते थे। याद है पहले क्या होता था, कहते थे कि परसेंटेज बन जाएगी अगर किसी अच्छे एक आध सब्जेक्ट में आपके अच्छे नंबर आ जाएं और बाकी में कम आया तो परसेंटेज बन जाती है। तो मेरी जो परसेंटेज अच्छी बन जाती थी वो एक तो फीस की वजह से कि फीस टाइम पे दे देता हूँ मैं <laughs> और दूसरा क्या था, दूसरा ये था कि मेरी ड्राइंग अच्छी थी यार। तो चाहे आप साइंस पढ़ रहे हो, चाहे आप ड्राइंग का हो एक सब्जेक्ट या कुछ भी हो, तो उसमें कहीं ना कहीं डायग्राम आया करता था। तो मैं डायग्राम में बड़ा कलरफुल स्केचिंग, कलरफुल वो सब करता था मैं। तो बेसिकली, और सबसे अच्छी बात उस वक्त, आज के स्कूल में नहीं पता, लेकिन उस वक्त हमारे टाइम पे ना कंपटीशन हुआ करता था राइटिंग का, और तुम्हारे भाई की राइटिंग टॉप लेवल की, पूरे स्कूल में टॉप करता था। छठी सातवीं आठवीं तक मुझे याद है, जब भी स्कूल लेवल का कंपटीशन हुआ है राइटिंग का, तो तुम्हारा भाई विनर रहा है।
हालांकि अवार्ड वार्ड देने का कोई सीन नहीं था उनका, सर्टिफिकेट देते थे, वही पता नहीं बत्ती बना के कहाँ डाल दिया मैंने, मुझे याद नहीं है। लेकिन हाँ, पूरे स्कूल में पता था कि इस बंदे की राइटिंग अच्छी है। और पूरे स्कूल में कभी भी कोई भी प्रोग्राम होता था, साइंस वाले टीचर या कुछ भी, ब्लैक बोर्ड पे कुछ डिज़ाइन, ब्लैक बोर्ड पे बॉर्डर बनाते थे, बनवाते थे डिज़ाइन करके, तो मैं बुरा बॉर्डर बना रहा हूँ, डायग्राम बना रहा हूँ। तो भले ही एक नेगेटिव इमेज थी स्कूल में, लेकिन एक अच्छी खासी पॉजिटिव इमेज थी कि यार इसके अंदर ये बुराइयाँ तो ये अच्छाइयाँ भी है, ये बुराई है तो ये अच्छाई है, ये बुराई है तो ये अच्छाई है। और हाँ, गुंडागर्दी कभी नहीं, मारम पिटाई कभी नहीं करी। टीचर की रेस्पेक्ट करता था तुम्हारा भाई, कभी टीचर से बदतमीजी नहीं। हाँ, मेरा थोड़ा छत्तीस का आंकड़ा प्रिंसिपल के लड़के से रहता था, क्योंकि वो मेरी फ्रेंड के साथ जो है डिंका चिका करता था, और फ्रेंड मेरी भी बदतमीज़ थी यार, वो वो भी तो भाई क्या है, वो देख रही है, नाम नहीं ले सकता अभी, इसके बाद मैसेज आ जाएगा। खैर, तो ये स्कूल लाइफ ये थी। स्कूल में एक हमारे थे सर्वेश सर, ठीक है, सर्वेश वर्मा, मार मार चाटे होश में ला दूंगा, भूतनी के पढ़ाई कर ले, सबसे ही बोलते। और जब एट्थ क्लास में जब हो गया, फेयरवेल चल रहा था भाई, अब उस टाइम फेयरवेल से कुछ टाइम पहले ही एक आध हफ्ता रह गया था, तो बोलते हैं कि सबका भविष्य तय कर रहे थे, तू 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 खून के आंसू रोएगा, मेरे को बोलते हैं, मेरे को मेरे को बोलते हैं तू खून के आंसू रोएगा, सर पकड़ के रोएगा, बता रहा हूँ मैं तेरे को। परिवंश शाबाश, तू कामयाब होगा। और तू परी, तू हिट है। पूजा, तू अपने बाप का नाम रोशन करेगी। तू तो बेटा क्या नाम है उसका, रुचि, रुचि पठानिया, रुचि पठानिया, तुम डॉक्टर बनोगी, तुम्हारा भविष्य उज्जवल है। और वरुण, तू तो तीन साल से मॉनिटर है, शाबाश बेटा। ऐसे ही बस मैं सबसे पीछे बैठा हुआ हूँ, मेरे को घंटा फ़र्क नहीं पड़ रहा, लेकिन फ़र्क तब पड़ा जब टीचर ने मेरे को बोला तू कुछ नहीं करेगा, माँ बाप की एक औलाद और वो भी बेकार, घटिया, बर्बाद। अब बच्चे भाई मुंह नीचे कर रहे यहाँ से। आठवीं क्लास में थोड़ी इज्जत बन गई थी अपनी कि यार ये तो बेइज्जती सी कर रहा है यार ये आदमी बड़ा, मैं लेकिन बोल इज्जत करता हूँ टीचर की, मैं बोल नहीं रहा कुछ, सब जब्त कर रहा हूँ कि ठीक है ठीक है ठीक है, बर्बाद होऊंगा ये। जैसे तैसे स्कूल से निकले। टेंथ स्टैंडर्ड में एडमिशन एक सरकारी स्कूल में लिया, सर्वोदय बाल विद्यालय, उसमें लिया। भाई लाइफ बर्बाद, मतलब एक प्राइवेट स्कूल में आप पढ़े हो और अचानक आप सरकारी में जाओगे ना, ज़िंदगी बदल जाएगी आपकी। मतलब डिसिप्लिन नाम की चीज़ अब आप नहीं है। स्कूल में फर्स्ट डे मैं एंटर हो रहा हूँ, माँ की आँख, पंखे ना पंखे, फ़ैन, सीलिंग फ़ैन ऐसे सीधे होते हैं ना पंखे आपके, पंखड़ियाँ, वो पंखड़ियाँ ऐसी लटक रही हैं भाई यूँ। अब मैंने कहा भाई ये क्या है, अगर चलाएंगे तो किसी गर्दन में उड़ जाए बहन की आँख। मैंने कहा भाई ये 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 ये, ये है क्या? कह रहे भाई स्कूल है। अच्छा क्लास है, क्लास में टेबल पे बैठ रहा हूँ, मतलब उस पर बैठा हूँ, डेस्क पे बैठा हूँ, डेस्क में भाई साहब कांटे से निकल रहे हैं, चुभ रही है, मैं इधर से बैठ के इधर नहीं सरक सकता।
मतलब समझ रहे हो ना, फांस वांस गलत जगह छुप जाएगी। और भाई साहब डेस्क टूटी हुई है, अगर बैग रख रहा हूँ तो बैग गिर रहा है, ब्लैक बोर्ड टूटा हुआ है भाई साहब। मेरा था स्कूल एक बजे का, मतलब क्लास टीचर ही नहीं आ रहा। क्लास टीचर हिंदी का जो है क्लास टीचर है वो अब बंदा एक बजे आने के बजाय आ रहा है दो बजे। बंदे क्लास में ही भाई साहब क्रिकेट खेल रहे हैं भाई साहब, बॉल मेरे कान के पास से निकल जा रही है। मैंने कहा सुन ये क्या है, कह रहा भाई क्रिकेट खेल रहे हैं। मैं ग्राउंड में खेलो ना भाई, चल चल भाई ग्राउंड में यहीं खेलेंगे। भाई साहब सारी डेस्क एक इधर वाली लाइन उधर और इधर वाली लाइन इधर और बीच में चल रहा भाई क्रिकेट। उधर बच्चा जो है उधर, उधर वाले बच्चे अलग, मतलब ये दो लाइन अलग वो दो लाइन अलग, उनका अलग गेम चल रहा है इनका अलग गेम चल रहा है भाई साहब। मैंने कहा भाई ये कहाँ आ गया मैं, मेरे को हुआ यार मैं मतलब जन्नत से निकल के जहन्नम में आ गया। दोस्त जो बन रहे हैं भाई वो अलग लेवल के, मेरे को लग रहा था स्कूल में मैं ही सबसे बड़ा हरामी हूँ, यहाँ आने के बाद पता चला कि मैं तो कुछ भी नहीं हूँ, हा का मतलब हरामी का हा भी नहीं हूँ। मैंने कहा क्या कहाँ गलत जगह फंस गया यार रज़ा, ये ये ये। और साला परसेंटेज इतनी ख़राब एट्थ में कि किसी अच्छे स्कूल में एडमिशन हो नहीं सकता। बाप हमारा इतना गरीब, उसको बोल नहीं सकते कि मेरा वहाँ वहाँ करवा दो या वहाँ करवा दो। इतने बेकार मार्क्स की मतलब ये था कि एडमिशन हो जाए कहीं, या मेरे मेरा बाप आप मेरे को कहीं स्कूल में डाल दें दसवीं क्लास में नवीं क्लास में, तो बात ही अलग है। मेरे को लग रहा था आठवीं क्लास में मतलब पचास परसेंट मार्क्स के बाद तो अगला बंदा मेरे को मतलब मेरे बाप मेरे को बोलेगा बेटा कारखाना है बगल में देख बेरिंग बनती है, बेरिंग में काम कर, कम से कम आठ दस हज़ार रुपये कमा लेगा, आगे चल के कुछ अच्छा काम कर लेगा इसमें ही। तो मैंने कहा पढ़ा रहा है मेरा बाप यही काफ़ी है, घर पे शिकायत भी नहीं कर सकता कि भाई ये तो ख़राब स्कूल है। अब भाई स्कूल की छुट्टी होती थी छः बजे, पूरा स्कूल चार बजे खाली, मतलब कोई रोक नहीं रहा, बच्चे भाई अब घर चल गए, आए हाजिरी लगाए घर चले गए, चार बजे तक बैठे घर चले गए, और पढ़ क्या रहे हैं कुछ नहीं पढ़ रहे। मैंने कहा ओके, लेकिन तुम्हारा भाई ये मेरी माँ इस बात की गवाह है, जब तक मैं उस स्कूल में था कभी घर जल्दी नहीं गया, कभी घर जल्दी नहीं गया। छः बजे छुट्टी हो रही है, मैं अकेला अगर स्कूल से निकलता हूँ, अकेला स्कूल से निकल रहा हूँ तो निकल रहा हूँ, अकेला ही निकल रहा हूँ भाई साहब। आठ दस बच्चे स्कूल से निकल रहे हैं, आप हैं यहाँ आठ दस हज़ार बच्चे रहे समझ लो, और निकल रहे सिर्फ पंद्रह बीस बच्चे। उन पंद्रह बीस बच्चों में भी मैं जो हूँ, अब वहाँ जो प्राइवेट स्कूल में सबसे ख़तरनाक, जिसे आप अपनी ज़बान में हरामी टाइप कहेंगे, यहाँ ना मैं बिल्कुल शांत मिजाज, क्योंकि मेरे को सदमा है कि ये कहाँ है, ये कहाँ आ गया मैं। और जो मेरे दूसरे जो साथ के बच्चे थे जो स्कूल से निकले थे, वो सब अच्छे अच्छे स्कूल में, बेहतरीन स्कूल में, प्राइवेट स्कूल में, कोई भाई साहब और बेहतरीन स्कूल में गया। मैं भाई साहब सरकारी, और उस वक्त के सरकारी आपको पता है कैसे हुआ करते थे। अब यहाँ जो बच्चे हैं उनके पास साइकिल है, मेरे पास साइकिल नहीं, मैं पैदल पैदल डोल रहा हूँ। चलो ठीक है भाई, कोई बात नहीं, कोई दोस्ती यारी कोई यारी नहीं। लेकिन भाई कोचिंग सेंटर में एडमिशन लिया, कोचिंग सेंटर में फिर वही सब चीज़ें शुरू हो गई जो उधर चल रही थी, ठीक है। वहाँ ग्रुप बना, लड़के लड़कियाँ सब मौज मस्ती हो रही है, पढ़ाई कम हो रही है, प्राइवेट कोचिंग सेंटर वाले घुमाना फिराना ज़्यादा करते हैं, मौज मस्ती ज़्यादा होती है, अपने को वहाँ इंटरेस्ट नहीं। और सबसे एक प्लस पॉइंट सरकारी स्कूल में था कि सब बंक मारते थे, तुम्हारा भाई बंक नहीं मारता था। तो ये स्कूल लाइफ से लेकर प्राइवेट वाला, मतलब प्राइवेट से सरकारी स्कूल में, और फिर हुआ ये कि नवीं क्लास में दसवीं क्लास में ठीक ठाक मैंने ये काट लिया जैसे तैसे अल्लाह अल्लाह करके कि यार अब मेरे को दसवीं क्लास में ना ये था एडमिशन, दसवीं क्लास में अच्छे मार्क्स आएंगे तो आपको किसी अच्छे स्कूल में एडमिशन मिल जाएगा एंड आप साइंस साइड ले सकते हो। मुझे कॉमर्स नहीं लेनी थी, मुझे लेनी थी साइंस साइड। आ रहा हूँ, जो टॉपिक है वो टॉपिक पे आ रहा हूँ, don't worry. और मुझे पूरा यकीन है कि ये 20-22 मिनट की वीडियो में आप इस पूरे बोर नहीं होगे, क्योंकि मैं बोर होने नहीं दूंगा आपको, क्योंकि लाइफ में मेरे को कुछ बोरियत रही नहीं थी उस टाइम, तो बिल्कुल बोरियत नहीं थी। तो भाई धीरे धीरे चीज़ें आगे बढ़ती रही। दसवीं क्लास में उल्टा हो गया मेरे साथ। मैं भाई साहब तीन तीन चार चार कोचिंग जा रहा हूँ, नवीं क्लास से दसवीं क्लास तक तीन कोचिंग। भाई साहब मेरा एक बजे का स्कूल है तो सुबह आठ बजे भी कोचिंग जा रहा हूँ, आठ से फिर साढ़े आठ, फिर नौ बजे कहीं और कोचिंग जा रहा हूँ, फिर स्कूल जा रहा हूँ घर आके, फिर रात को कोचिंग सेंटर जा रहा हूँ, नौ से दस ग्यारह बजे कोचिंग सेंटर, कई कई कोचिंग सेंटर। लेकिन उखाड़ा क्या ज़िंदगी में भाई, पढ़ाई में मन नहीं लग रहा। हमारी एक रहनुमा मैडम थी, वो बहुत ही खूबसूरत थी। अब खूबसूरत महिला टीचर आपको पढ़ाए तो मन नहीं लगता है, ठीक है। ऊपर से उनका बोल बोलना प्यार से, और मैं था सबसे छोटा बच्चा क्लास का, हाइट में भी उम्र में भी, तो मैडम थोड़ा मुझसे ज़्यादा लगाव रखती थी, मुझे आगे बिठाती थी। अब यार पढ़ाई में मन ही नहीं लगे, मैडम बात ही ऐसी करें, ठीक है। दिल तब टूटा जब मैंने अपने अपनी आंखों के सामने, मैं एक दिन जल्दी चला गया था तो मैंने क्लास में देखा कि मैडम जो है फ़ोन पे बात कर रही हैं अपने बॉयफ्रेंड से।
तोर चेहरा न देखूं तो दिल ना लगे।
मेरा दिल भाई साहब ऐसा टूटा, ऐसा टूटा, ऐसा टूटा कि बस क्या ही कहूँ यार, बहुत दिल दुखा मेरा। मैंने कहा यार ये ये क्या हो गया मेरे साथ। मतलब मेरे को लगता था कि मैडम मेरे को बहुत ज़्यादा पसंद करती हैं। मतलब मैं आगे बैठा हूँ, वो वाली चेयर नहीं होती थी जिसमें एक एक तरफ आप हैंड मतलब हाथ रख के और उस पर अपने रजिस्टर वजिस्टर रख सकते हो। तो मैम अक्सर क्या करती थी, वो काफ़ी वो कमज़ोर होती है, लेकिन हमारे कोचिंग सेंटर वाले का बजट अच्छा था, उन्होंने काफ़ी मजबूत वो लकड़ी की बनवाई थी, तो इतनी मजबूत थी कि अगर आप इधर बैठे हो तो उस हैंडल पे कोई टिक सकता है आराम से। हाँ, आप उठ जाओगे तो फिर वो बंदा गिर जाएगा, डिसबैलेंस हो जाएगा। तो मैम अक्सर जो है मेरे उसी हैंडल, क्योंकि मैं खाली रखता था, क्योंकि मुझे पता था कि मैडम बैठेंगी, तो मैडम उस पर ऐसे बैठ के बच्चों को तरफ देख के, एक तरफ ब्लैक बोर्ड है, एक तरफ बच्चे हैं और इस मैं पीछे की साइड हूँ और उनको मैं झुक के देख रहा हूँ। तो जो भी इतिहास वो पढ़ाती थी, इतिहास पढ़ाती थी, और इतिहास इसीलिए मुझे ज़्यादा पसंद है आज भी। और न्यूज़ चैनल जो razagraphy बनाया है, इसमें मुझे इंटरेस्ट भी, मैं अक्सर इतिहास के बारे में बताता रहता हूँ इसलिए क्योंकि मेरा जो इतिहास में इंटरेस्ट था वो उन मैडम की वजह से था। लेकिन ऐसा दिल टूटा, हमने कहा कोई बात नहीं भाई, चलो ठीक है। हाँ, तो भाई वहाँ से इतना कोचिंग जाने के बाद भाई पूरे ख़ानदान में होता है ये कि हमारा बच्चा तो तीन तीन चार चार कोचिंग सेंटर जा रहा है और बेचारा सुबह कोचिंग सेंटर जाता है, मेरी मामा कोचिंग सेंटर जा रहा है। अच्छा, माएँ जो होती हैं बेचारी, वो कभी तारीफ़ करना नहीं चाहती, लेकिन उनको करनी पड़ जाती है। क्यों करनी पड़ जाती है? क्योंकि सामने से जो खाला या फुप्पू फ़ोन कर रही है ना, वो ज़बरदस्ती अपने बच्चों, नालायक बच्चों की तारीफ़ कर रही हैं। अब हमारी माँ तो भाई हमारी माँ है, वो कैसे झेलेंगी, भले ही उनके बच्चों की बुराई नहीं करेंगे, लेकिन अपनी, अपने की तो तारीफ़ करेंगी ना। हाँ हाँ हमारा बच्चा तो रज़ा जो है सुबह आठ बजे जाता है और उसके बाद जो है आता है, फिर उसके बाद फिर चला जाता है, फिर उसके स्कूल का टाइम हो जाता है बेचारा, फिर स्कूल चला जाता है, सब भाग के आ जाते हैं बाजी। लेकिन रज़ा हमारा छः बजे स्कूल से बाहर कदम रखता है, उसके बाद घर में आता है साढ़े छः बजे, कभी नहीं। और संडे को मेरे साथ कपड़े धुलवाएगा मामा मेरी, और जनरली मैं मामा के साथ, मामा के वॉशिंग मशीन लगती थी, मैं कपड़े धुलवा रहा हूँ, मैं झाड़ू लगा रहा हूँ, मैं पोछा लगा रहा हूँ। दो कमरे थे हमारे छोटे छोटे से और एक आँगन था, और बहनें भाई उस कोई था नहीं उस, तो मैं लगा पड़ा हूँ, ठीक है, झाड़ू पोछा बर्तन। और बर्तन मैं आज भी मम्मा से ज़्यादा साफ धोता हूँ। अब तो खैर काम वाली जैसे लगा ही लिए, क्योंकि अब मामा काफ़ी ज़्यादा जो है उम्र अब हो गई है और मेरे पास भी इतना समय नहीं है कि अब मैं जाके शूट करूं। सलाम, नमस्ते, सत श्री अकाल, मैं हूं रज़ा और आप देख रहे हैं razagraphy. इस पूरी रिपोर्ट को शेयर कीजिए, रिपोर्ट को शेयर करने के बाद नीचे कमेंट कीजिए। और जल्द आऊँगा बर्तन धोने के बाद, अभी जाऊँगा बर्तन धोऊंगा, कपड़े धोऊंगा, माँ के साथ कुछ चार पाँच काम निपटाऊंगा, उसके बाद लौटूंगा आपके सामने। तो ये तो नहीं कर सकता ना भाई। तो अब वाला सीन, तब का सीन ये है कि भाई मामा बता रही हैं झाड़ू पोछा बर्तन सब करता है, जाले वाले सब साफ कर देता है। अच्छा चलो ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है। अब यहाँ पर मेरी जीत हो जाती थी क्योंकि उनके बच्चे कुछ नहीं करते, मैं दूध ला रहा हूँ, अंडे ला रहा हूँ, चीनी ला रहा हूँ, आटा ला रहा हूँ, सब कुछ ला रहा हूँ। और तुम्हारे भाई के पास साइकिल भी नहीं थी, किराए की साइकिल दो रुपये घंटा मिलती थी भाई, उससे सारा सामान लादा और ले ले, याद है ना, किराए पे साइकिल मिला करती थी पहले। तो भाई साहब पढ़ाई लिखाई में जैसा भी था, लेकिन माँ बाप, मेरे माँ बाप कभी सामने वाले के सामने झुकने नहीं देते थे मेरे को। लेकिन अगर गलती से कहीं से शिकायत आ गई कि आपके लड़के ने हमारे लड़के को मारा है या कुछ कह दिया, भले ही उनके लड़के ने पहले थप्पड़ मारा था और मैं सिर्फ इतना सा पत्थर उड़ा के मार के भाग के आ गया, तो मेरे माँ बाप ऐसे थे और आज भी ऐसे हैं कि उनको कहने से उनको कुछ नहीं कहेंगे, उनके सामने मेरे को बजाना शुरू, तैयार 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 तैयार। तो ये स्कूल लाइफ, स्कूल से मैं आया इधर, यहाँ कोचिंग सेंटर जा रहा हूँ, भाई साहब पूरे ख़ानदान में हो गया कि रज़ा तो भाई फलाने का लड़का तो, अरे भाई का लड़का तो फलाने जगह जा रहा है, कोचिंग सेंटर है, बहुत महंगा कोचिंग सेंटर है, तीन सौ रुपये पर सब्जेक्ट है, बताओ। अरे अल्लाह, बस क्या ही करेगा ये तो, ये तो जरूर अच्छा नंबर लगा, हाइप हो गई बहुत ज़्यादा तगड़ी, ये तो दसवीं क्लास में बंदा टॉप करेगा, पूरी गली में हाइप बनी हुई है, दसवीं क्लास में रज़ा टॉप करेगा, भाई साहब बहुत पढ़ाई कर रहा है, बहुत ही पढ़ाई कर रहा है। उस वक्त फिल्म आई थी फना, याद है,
चाँद
जो कर तुम्हारा भाई आमिर खान का फ़ैन, ये लिया लंबा वाला मफलर, हाइट है मेरी ढाई फुट और भाई साहब तीन फुट का मफलर है, दो बार घुमाने के बाद भी मफलर ज़मीन पर लग रहा है और तुम्हारा भाई कुछ, और साइड वाला बैग याद है, एक साइड बैग हुआ करता था ऐसे स्क्वायर में और साइड में लगाते थे उसको, या ऐसे टांग लो या ऐसे टांग लो। मैं हूँ ना फिल्म में वो बैग आया था और वो फिल्म भी उस टाइम पे हम्म। टांगा, और भाई साहब तुम्हारा भाई जो है, और थोड़े से लंबे बाल और चिम कैंडी जैसा बिल्कुल चुसा हुआ आम और मुंह से बड़ा चश्मा, और भाई तुम्हारा भाई जो है कोचिंग सेंटर, ये कोचिंग वो कोचिंग वो कोचिंग। दसवीं क्लास में यार पैंतालीस परसेंट आए, पैंतालीस परसेंट, फोर्टी फाइव परसेंट। अबे पैंतालीस परसेंट चार कोचिंग सेंटर जाने के बाद, अबे हाइप की वजह से मेरे को टेंशन हो गई कि यार फक, अब मतलब माँ बाप ने इतनी हवा बनाई है और लोगों ने इतना पूछा है मेरे माँ बाप से कि भाई लड़की की तरह यार तो बहुत तगड़ी चल रही है भाई, जब भी घर में आ रहा कोई भी लगेगा कोचिंग सेंटर कहाँ है, पढ़ाई कर रहा है, कहाँ है, अरे स्कूल गया है, संडे होगा, अरे वो नीचे वाले कमरे में पढ़ाई कर रहा है, अच्छा टॉप करेगा भाई भाई पैंतालीस परसेंट नंबर दसवीं क्लास में, ज़िंदगी बर्बाद, क्या करूँ क्या। अब मैं हा, मेरे हाथ में यूँ मार्कशीट यूँ, मैं काँप रहा हूँ, मैंने कहा घर में जाऊँ नहीं जाऊँ तो कहाँ जाऊँ, मेरे तो कोई रिश्तेदार भी नहीं है, मैं भाग भी नहीं सकता कहीं, मैं जाऊँ तो कहाँ जाऊँ भाई साहब, बेरोज़गार आदमी, मैं जाऊँगा तो क्या होगा, समझ में नहीं आया। जैसे तैसे जैसे तैसे घर पहुँचा। और उसके बाद आज भी मुझे याद है माशाल्लाह से, मेरी ये हाथ की हड्डी आपको दिख रही होगी, ये हाथ की हड्डी, ये देखो यहाँ जो पॉइंट दिख रहा है आपको, ये देखो, ये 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 मेरी निकली हुई है, ये मतलब जॉइंट का जिसमें दो हड्डियाँ गोल गोल होती हैं उसमें से ये हड्डी मेरी निकली हुई है, ये देखो, दिख रही है, पॉइंट दिख रहा होगा आपको, हाँ बस ये समझ लो, ये एक ये सबूत है मेरे बाप ने, ओए होए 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 बाबा क्या तोड़ैया भाई। अब झाड़ू होती है, झाड़ू सीख वाली, सीख वाली झाड़ू को उल्टी साइड से पकड़ के, एक होता है हत्ता, हत्ता होता है बिल्कुल मजबूत, जहाँ से पकड़ के आप झाड़ू लगाते हो, नहीं वहाँ से नहीं पकड़ा, नीचे से पकड़ा। और हत्ता जो था, हत्ता भाई साहब ऐसी ऐसी जगह मारा था भाई साहब। एक हॉल था हमारा, हॉल में टीन शेड थे, टीन शेड को रोकने के लिए वो पाइप गोल वाले लगे हुए थे, गोल वाले पाइप, पाइप जो होते हैं भाई साहब, मैं, मैंने वो पाइप पकड़ा हुआ था, कह रहे इसे छोड़ियो मत। और भाई साहब मैंने छोड़ भी दिया था, तो अब्बा ने पकड़ा मेरा ये यूँ एक हाथ पीछे की साइड से और यूँ झाड़ू उठाई और टेढ़ी टेढ़ टेढ़ी टेढ़ और उनकी कहानी चल रही है। चौथी पाँचवीं क्लास से लेकर अब तक मैंने जितने पाप करे थे सारे उन्होंने तरकश से तीर निकाल के भाई साहब बातें बोलते रहे और टेढ़ी टेढ़ टेढ़ एक मार दिया उन्होंने यहाँ सर पे, चक्कर से आ गए एकदम से। रात हो रही थी क्योंकि ऑफ कोर्स मैंने आपको बताया कि स्कूल रात को ख़त्म होता था, मैं रिजल्ट लेकर रात को आया और ये रात अंधेरा हो रहा था। अ, नमाज़ पढ़कर बाबा आए थे और उन उसके बाद ये सारी कार्रवाई चल रही थी। एक मार दिया उन्होंने मेरे यहाँ पीछे पीछे लग गया था इस साइड गुद्दी के थोड़ा सा ऊपर सर पर बिल्कुल। मेरे को ना भाई तीन शेड है, आधा शेड है, आधा खुला हुआ है, आसमान खुला हुआ है, अभी सब काला काला दिख रहा था क्योंकि रात है, बादल काले। जब यहाँ पड़ा ना भाई मेरे को साफ बिल्कुल सफ़ेद दिखने लगा, सफ़ेद। मैं जहाँ देखूँ सफ़ेद दिखे, यहाँ देखूँ सफ़ेद, यहाँ देखूँ कहीं सफ़ेद, और यूँ यूँ हुआ और यूँ और धाड़ नीचे। और अब्बा को हमारे लग रहा है कि अभी भी एक्टिंग कर रहा हूँ। अब्बा ने एक दो लात और मारी। और भाई साहब उधर अम्मी मतलब मामा मेरी, भाई वो भी चालू। भाई पापा अगर रोक भी रहे झाड़ू तो मामा पीछे से एक बात और बोल दें, ओ पा तेरी धाड़ ले और। अरे यार भाई साहब बहुत ही बुरा मारा। यहाँ भी तभी मेरे उसी कार्रवाई में लगी और बहुत ही बुरा मारा। और उस वक्त मतलब पापा जितनी ताकत के साथ मार सकते थे पिताजी ने मारा, लेकिन मारा वो मा, वो मार मैंने झेल ली, वो झेल ली मैंने, वो सारा टॉर्चर वो हिंसा सारी झेल ली। लेकिन जो नहीं झेल पा रही थी ना वो बातें थी, बातें। खा रहा हूँ, पहला लुकमा गया नहीं, हाँ खा ले खा ले, हमारी ज़िंदगी में यही यही रह गया अब, तुझे एक फ्री का सारी ज़िंदगी बैठ के खिलाएंगे। लड़के होते हैं सहारा बनते हैं बाप का, तू तो उल्टा हमारे सहारे पे ज़िंदा है। अब भाई हाथ में नहारी है, मुंह में नाली का टेस्ट। मैंने कहा अब खाएगा कौन। मैंने रोटी फेंकी, हाँ कमा के दिखा तब पता चले जो रोटी तू फेंक रहा है या निवाला फेंक रहा है, कमा। भाई साहब इतना मतलब अलग लेवल का टॉर्चर बिल्कुल भाई यहाँ लग रही थी सारी। अब यहाँ से मेरे को यहाँ लग रही थी बातें, झेलना था झेल लिया था, लेकिन बातें यहाँ लग रही थी। बाबा कह रहे नाक कटा दी, मैं तो इलाका छोड़ने का मन कर रहा है। हम मामा कह रही हैं बताओ, मैंने तो अपनी बहन से कहा था कि दसवीं क्लास में अच्छे नंबर आ जाएंगे तो मैं नाम नहीं बताऊंगा कि तुम्हारी ये वाली बेटी मैं ले लूँगी। मैंने कहा हैं ये कब बात हो गई, तुम्हारा भाई सब भूल गया। मैं कहा हैं ये कब, ये, ये पहले बताना चाहिए था ना, मतलब मैं कह नहीं रहा हूँ, मैं मन में सोच रहा हूँ यार मामा ये बात पहले बतानी चाहिए, अलग motivation मिलती नहीं, करना है करना है करना है। मैं मेरी ज़िंदगी में अंधेरा, मैं कुछ नहीं, कोई कोई motivation ही नहीं थी यार, मतलब कुछ तो बता दी, ये बात आप बताने वाली होती है। फेल हो मतलब यार एक मतलब पैंतालीस परसेंट आदमी फेल ही माना जाता है, कहीं एडमिशन नहीं हो रहा तुम्हारा। तो मैंने कहा यार ये ये शायद तब कहाँ, नानी नानी का दिल टूट गया, बताओ कह रही थी कि बता मेरी बड़ी बेटी की बेटी या छोटी बेटी क्या चले जाएगी तो कोई टेंशन नहीं होगी, सामने पड़ी बली है, अब बताओ दसवीं क्लास में इतने कम नंबर आए, अब क्या होगा ज़िंदगी में, क्या ही करेगा, इससे अच्छा ये है कि कहीं और ही कर दो, गांव देहात का लड़का भी इससे बेहतर निकलेगा। और भाई मेरे सारी बातें यहाँ लग रही है, यहाँ लग रही है। और चालीस मिनट हो गया है, तो इसका पार्ट भी, कहानी इसके आगे अपनी ज़िंदगी की पढ़ाई लिखाई कैसे हुई है, इन सब में आपको बहुत सारी motivation मिलेगी। अगर आप चाहते हैं कि इसके आगे भी बताऊं, नीचे कमेंट कीजिए और इंतज़ार कीजिए। कमेंट देखूंगा पहले, आप लोगों को मज़ा आया है, मोटिवेट हो रहे हैं, तो मैं आगे और कहानी बताऊंगा। और जैसा मैंने आपसे कहा कि घर वाले अगर आपके इस वीडियो को देखेंगे वो भी बहुत ज़्यादा मोटिवेट होंगे, आपके भी, आपके ऊपर जो चीज़ें हो रही हैं शायद उस पर ब्रेक लग जाए। और आप अगर पढ़ रहे हैं, लिख रहे हैं या बार बार फेल हो रहे हैं तो आपकी ज़िंदगी में बहुत सारी चीज़ें अब बदल सकती हैं अगर आप मेरा ये एपिसोड, ये मेरी बातें, मेरी कहानी सुनेंगे। अगर आप सुनना चाहते हैं तो नीचे कमेंट कीजिए। जय हिंद।